और न्यूज़ इंटरेस्टिंग है। आपको मालूम होगा रिसेंट डेज में जो चीज़ें हुई हैं, जैसे कि अभी मैंने आपको पढ़ाया था कल परसों के सेशन में कि पाकिस्तान के दिन सुधर गए हैं। सुधरने से मतलब ये है कि उसको कर्जा मिल गया। आज सुबह ही पढ़ाया है जी, आज सुबह मैंने बताया था कि पाकिस्तान को आईएमएफ ने बेल आउट पैकेज दे दिया है। मैंने कारण भी बताया था कि भाई पाकिस्तान को बेल आउट पैकेज क्यों मिला होगा। मैंने कहा कि भाई इसने हंड्रेड परसेंट जो है वो अफगानिस्तान के साथ जुड़े हुए जो भी इसके पास राज थे वो खोल कर रख दिए। देखिए अमेरिका के लिए सबसे बड़ा ईगो का पॉइंट जो था ना वो ओसामा बिन लादेन था। ओसामा बिन लादेन को मरवाया किसने? पाकिस्तान ने मरवाया। अमेरिका उसका कुछ नहीं बिगाड़ पाया। अमेरिका उसको अफगानिस्तान में ढूंढ रहा था, वो बढ़िया से पाकिस्तान में रह रहा था, पाकिस्तान के एबटाबाद में रह रहा था। फिर पाकिस्तान ने कहा अच्छा हम तुमको पैसा, हम तुमको मतलब तुम्हारी इज्जत दुनिया में बढ़वा सकते हैं। किसने कहा? पाकिस्तान ने। किससे? अमेरिका से। बोले तो? बोले बस इसकी एवज में हमें पैसा चाहिए। अमेरिका ने कहा देखो हमारी इज्जत बहुत बिगड़ रही है कि हम ओसामा बिन लादेन को ढूंढ नहीं पा रहे हैं। तो पाकिस्तान ने उसकी गोली ले ली कि ठीक है भाई साहब अब हमको दो, हम इसको मरवाएंगे। उसको एबटाबाद के अंदर गोली मरवा दी। ठीक है, तो ये तो हो गया अमेरिका की विन विन सिचुएशन। फिर अमेरिका को बाद में पता चला अरे उसका दिमाग तो अफगानिस्तान में रह गया। दिमाग कौन? तो बोले अल जवाहिरी। तो बोले अल जवाहिरी कहां पर है? बोले वो तो अफगानिस्तान में ही है। तो फिर साहब दिक्कत हुई। अमेरिका ने बेचारे ने सब तरह की ताकतें लगा ली, लेकिन अल जवाहिरी अलकायदा के हेड को मार नहीं पाया। सब तरह की दिक्कतें हो ली, सब कुछ हो लिया, अमेरिका अफगानिस्तान छोड़ के निकल लिया, पाकिस्तान को कई तरह से भला बुरा कह लिया, पर उसने कहा यार फिर से हमारी बेइज्जती हो रही है, अलकायदा तो फिर से एग्जिस्ट करता है, उसको चलाने वाला जो ओसामा बिन लादेन का दिमाग था अल जवाहिरी, वो तो अभी तक बूढ़ा होकर के भी जिंदा है। तो बोले अब क्या करें? तो बोले अब उसको मारने का ठेका कैसे छूटे। अब चूंकि तालिबान का शासन हो चुका है, अमेरिका ने कस्में खा रखी थी दोहा एग्रीमेंट में कि हम वहां पर जाकर के अटैक नहीं करेंगे बिना तालिबान के पूछे। भाई यही तो होता ना डोनाल्ड ट्रंप के टाइम पे। तो बोले अब क्या करें? तो बोले कोई रास्ता ढूंढो। फिर पाकिस्तान को पकड़ा गया कि देख तेरी गरीबी को हम दूर करेंगे, तेरे को हम आईएमएफ से लोन दिलवाएंगे, हमारी इज्जत बचा ले। बोले बताओ भाई साहब क्या करना होगा? बोले कुछ नहीं, धोखा देना होगा। बोले किसको? बोले अफगानिस्तान को। बोले कैसे? बोले हमको बता अल जवाहिरी कहाँ है। बोले अल जवाहिरी वहाँ पर बैठा हुआ है। बोले तेरे को कैसे पता? तो बोले कोई तो उसको राशन पाशन राशन पानी पहुंचाएगा, सब जानकारी है हमारे पास। पर बोले अमेरिका ने कहा कि सुन यार ऐसा है, हम अल जवाहिरी को मारना चाहते हैं, लेकिन हमारे हवाई जहाज उड़ेंगे कहाँ से, हमारे ड्रोन टेक ऑफ कहाँ से करेंगे? बोले साहब पैसे से सब होता है इस दुनिया में, हम तो यहाँ पे पैसा लेकर के पक्षी मरवा लेते हैं, आप तो अल जवाहिरी की बात कर रहे हो। बोले लो आप जाओ हमारा एरोस्पेस यूज़ करो। एरोस्पेस यूज़ करने में तो अब अब पाकिस्तान के लोगों ने पूछा पाकिस्तान वालों से कि साहब एक बात बताओ, पता चल गया किसी को कि पाकिस्तान अपनी ज़मीन पर से तालिबान के शासन वाले अफगानिस्तान में अल जवाहिरी को मारने की गोली ले रहा है, तो फिर क्या करोगे? तो पाकिस्तान ने कहा सुनो ऐसी बात है, अफगानिस्तान के पास में कुछ है नहीं इस समय। बोले है नहीं से मतलब? बोले उनके पास कोई रडार फडार थोड़ी है जो उनको पता चलेगा। बोले ये क्या होता है? अरे बोले दूसरे अगर हवा में से उड़ करके कोई अगर अटैक करने जाएगा विमान तो अफगानिस्तान को पता कैसे चलेगा?
कि हाँ भाई हमारे ऊपर अटैक करने कोई आया तो पता ही नहीं चलेगा, और जब पता ही नहीं चलेगा तो कोई फर्क ही नहीं पड़ता, मारो आराम से जा करके। तो पाकिस्तान ने साहब इसके भी पैसे ले लिए। अब पैसे लेकर के आप पूछेंगे सर आप ऐसे कह कैसे सकते हैं पैसे ले लिए, मैंने सारे सेशन किए हुए हैं, मैंने ये तक बताया हुआ है, आप अभी थोड़े दिन पहले देख लेना, मैंने बता रखा है कि वहाँ पर आ, अमेरिका की तरफ से एक बहुत बड़े अधिकारी, सेना के अधिकारी है ना, आ, जो इनकी सेंट्रल कमांड के अधिकारी हैं ना, वो इन दिनों पाकिस्तान गए थे और इनको बाढ़ राहत के नाम पर मिलियंस ऑफ डॉलर देकर आ गए कि लो यार तुम सही रहो, तुमने बहुत बढ़िया मुखबिरी दी टाइप से ना। तो इस प्रकार से हरकतें होंगी। तो बोले हाँ सर सही कह रहे हो, तो अब क्या होगा? <laughs> तो वो बोले अफगानिस्तान ने रडार की एब्सेंस के कारण पाकिस्तान ने परमिशन दी, ड्रोन उड़ा और जवाहिरी को मार गिराया। तालिबान ने कहा यार गजब हो रखा है, शासन हमारा चल रहा है, बाहर से आकर के कोई भी मार के चला जा रहा है, ये तो बिल्कुल बेइज्जती हो गई। ये तो वही वाला हाल हो गया कि इंडिया वालों ने ब्रह्मोस चलाई और एंड में कह दिया सॉरी, है मतलब वो तो ब्रह्मोस चलाई पाकिस्तान में गिरी, ये तो अच्छा हुआ कहीं और इस्लामाबाद वगैरह जहाँ पे ना गिरी, नहीं तो बर्बाद ही हो जाते मामला। ये तो अच्छा हुआ परमाणु बम नहीं लगा था, और एंड में कह दो कि सॉरी हमने तीन आदमी हटा दिए नौकरी से, ऐसा थोड़ी होता है। कोई बात नहीं। तालिबान वालों को आया गुस्सा, तालिबान वालों ने कहा कि यार देखो बहुत हुआ प्यार सम्मान, प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। भाई साहब यहाँ पर तालिबान ने बाकायदा अक्यूज़ किया किसको, पाकिस्तान को, कि बेटा तुम जो है ना वो यूएस ड्रोन को हमारे <laughs> एयर स्पेस में उड़ने की परमिशन दिए थे, है ना। ये अपनी खबर नहीं है भाई, इंडियन खबर हो सकती है, मिर्च मसालेदार हूँ। ये खबर है भाई साहब रॉयटर्स की। रॉयटर्स मतलब अंतर्राष्ट्रीय एजेंसी है न्यूज़ की। वो कह रही है भाई Taliban accuses Pakistan allowing US drone to use the its air space. अब आप पूछेंगे सर इन दोनों को लड़ा के अमेरिका को मजा तो बहुत आ रहा होगा। बिल्कुल आएगा, क्यों नहीं आएगा। अच्छा फिर सवाल होना, इनको कैसे पता पड़ा? पाकिस्तान तो झूठ बोल देगा हमने तो नहीं किया था। तालिबान कह रहा है सुनो बेटा बात ऐसी है, हमारे पास रडार नहीं तो क्या है, बहुत सारे बेरोजगार लोग हैं जो बॉर्डर पे बैठे रहते हैं, तो देखते रहते चिड़िया उड़ी के नहीं उड़ी, सबने देखा है तुमने अपना एरो स्पेस यूज करने दिया है। इन दोनों के बीच टकराव हो रहा है। अच्छा इंडिया कह रहा है कि हम किसी भी देश के अंदर आंतरिक मसलों में इंटरफेयर को पसंद नहीं करते हैं। अब मतलब मतलब क्या होता है इसका मतलब इंडिया वाले अफगानिस्तान वालों को बैठ के समझा रहे हैं, हम तो तुम्हारे बारे में कह रहे हैं यार, तुम्हारे रहते हुए कोई तुम्हारा दूसरा देश तुम्हारे देश में इंटरफेयर कर रहा है, अच्छी बात है क्या? हाँ आप हमारे हो दोस्त हो। फिर साहब इंडिया पाकिस्तान वालों से, हालांकि पाकिस्तान वालों से बहुत बातचीत नहीं है, पाकिस्तान वालों से कह रहा है हम तो इंटरनेट पहले पहले ही कहते हैं साहब हम पसंद नहीं करते, अमेरिका तुम्हारे पास आ रहा है तो इसका मतलब तुम्हारा इंटरफेयर है। इंडिया बिल्कुल ऐसे ऐसे डिप्लोमेटिक लाइनें मारता है, ठीक है ना। तो तालिबान ने कहा है कि US drone entering Afghanistan through Pakistan, ठीक है। तालिबान डिफेंस मिनिस्टर ने अक्यूज किया है कि पाकिस्तान ने यूएस ड्रोन को हमारे क्षेत्र में आने की इजाजत दी थी भाई साहब। और इंडिया ने कहा है कि देखिए इंटरनल अफेयर का मामला है, ऐसा होना तो नहीं चाहिए था, ठीक है। तो ये कुल मिलाकर के साहब इस प्रकार के मिर्च मसाले पक रहे हैं। तो यहाँ पर आप एक प्रकार से ये समझ लीजिए कि तालिबान कह रहा है कि एक साल हो गया हमको काम करते करते, तुम लोग हमारी बगल में बैठ करके तुम हमारी सरकार को तो मान्यता दिए नहीं है। हम एक साल से, और वास्तविकता भी ये देखिए, जब से तालिबान का शासन आया है आपको कोई कंफ्लिक्ट की खबर सुनाई नहीं देती है। क्यों? क्योंकि खबर दिखाने वाले रिपोर्टर्स को ही उड़ा देते हैं कि तुम ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी, खबर बाहर कैसे जाएंगी। अब सब तरफ शांति शांति दिखाई देगी। तालिबान के शासन में दिखता क्या है? बोले तालिबान का शासन है, सब तरफ शांति है। बोले क्यों? कोई मीडिया ही नहीं है ना भाई, मीडिया वही दिखाएगा जो हम कहेंगे दिखाने के लिए। कोरिया वाला हाल हो गया है। ऐसी स्थिति में कह रहे हैं साल भर हो गया हमको भाई शासन करते हुए, सब चिल है एकदम, और तुम लोग यार गजब कर दे रहे हो। बाकायदा इन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अपनी जानकारी रखी है कि भाई अपनी बात रखेंगे। अच्छा, अब प्रेस कॉन्फ्रेंस में हालांकि सुनाई कुछ नहीं आया, समझ हमारे भी कुछ नहीं आया कि क्या बोल रहे हैं, लेकिन दो चार बार पाकिस्तान बोले तो फील आई कि हाँ यार इसका मतलब इनको दिक्कत तो है पाकिस्तान से।
مکمل امریکایانو د خپل د پولې په حالت کې خراب کړی او د منځه څخه وړي دي.
आप भी सुन लीजिए,
بیا هم چې زموږ کوم معلومات دي، دوی د پاکستان د لارې و افغانستان ته داخليږي
पाकिस्तान पाकिस्तान,
او د پاکستان د فضایي حریم څخه استفاده کوي، چې موږ د پاکستان څخه غوښتنه کوو چې خپله فضا زموږ په مقابل کې یا زموږ په خلاف استعمال نه کړي.
तीसरी बार पाकिस्तान, चौथी बार पाकिस्तान।
ډېره مننه. شمشاد تلویزیون.
तो इस तरह से आपने सुना कि इन्होंने पाकिस्तान का नाम लिया है, अपने लिए तो यही काफ़ी, अपन को भाषा आती है नहीं, ठीक है ना। तो कुल मिलाकर के मतलब यह है कि डिफेंस मिनिस्टर ने कहा कि साहब ये सब लोग गड़बड़ कर रहे हैं हमारे साथ में। तो तालिबान ने यह भी कहा, पहले भी तालिबान इस तरह के आरोप लगा चुका है कि पाकिस्तान खुद की तरफ से रॉकेट चला देता है, हमारे अंदर लोगों को मार देता है। तो एक प्रकार से इन दोनों का जो प्यार है ना वो तकरार में बदल सकता है, ठीक है। तो सब बात यह है कि अल जवाहिरी का मारना क्या था वो मैं आपको बता चुका हूँ। अमेरिका ने पाकिस्तान की मदद से अल जवाहिरी को मारा था। ओसामा बिन लादेन का ग्यारह साल बाद जवाहिरी का अंत हुआ था, क्योंकि ये दोनों ही नाइन इलेवन के हमले के जिम्मेदार माने गए थे। नाइन इलेवन हमला जो कि अमेरिका पर सबसे बड़ा आतंकी हमला माना जाता है, ठीक है। अच्छा, इसके बाद में तालिबान ने यह कहा है कि they have not found body of al Qaeda leader. अच्छा, अब सवाल ये बनता है कि भाई जवाहिरी अगर मर गया तो जवाहिरी मरा होगा तो उसकी डेड बॉडी कहाँ है? तुम डेड बॉडी थोड़ी उठा ले गए होंगे। हालांकि ओसामा बिन लादेन की डेड बॉडी भी अमेरिका उठा के लेके चला गया था। अल जवाहिरी के बारे में अब अमेरिका ने कोई भी अपडेट नहीं दिया है। तालिबान बोल रहा है तुमने अपडेट दिया नहीं और अल जवाहिरी मारा गया ये तुम बोल रहे हो, तो अल जवाहिरी है कहाँ? और अल जवाहिरी कहीं नहीं है। तो भाई साहब ऐसी स्थिति में हमारे लीडर्स को तो अभी तक अल जवाहिरी की डेड बॉडी मिली ही नहीं, तो मिली ही नहीं तो फिर आप क्यों कह रहे हो कि हमने इसको मार दिया? तो पाकिस्तान निशाने पर क्यों आ गया है? क्योंकि वो आईएसआई ने ही उसको जवाहिरी की जानकारी दी थी सीआईए को, यानी अमेरिका की एजेंसी को। यूएस ड्रोन पाकिस्तान के ही किसी मिलिट्री बेस से उड़ा था, बदले में पाकिस्तान मिलिट्री ने अमेरिका से डॉलर लिए थे। जो मैं बातें बोल रहा हूँ ना ये अब अखबारों में भी छपती हैं। मतलब मेरा एनालिसिस मेरे को इतना अच्छा लगने लग गया है कि अपन जो है ना अंदर की बात पता लगा लेते हैं। ये बात अपन ने बहुत पहले डिस्कस की थी, अब ये दैनिक भास्कर में छप के आई है कि अमेरिका से डॉलर लिए थे। और ये मैंने आपको जब मालूम होगा अल जवाहिरी मरा था ना उस समय कह दिया था मगर भाई साहब मामला सेट हो गया। मैंने आप उठा करके देख लीजिएगा, मेरा वीडियो सुन लेना, उसके अंदर मैंने ये कहा है कि अमेरिका ने इसको है ना प्रॉपर तरीके से हमें पाकिस्तान को पैसे वैसे दिए हैं तब जाके काम हुआ है, है ना। और उसके बाद में इनका एक आर्मी चीफ गया था अभी अमेरिका वालों का, तब भी मैंने कहा था कि अल जवाहिरी मारने के पैसे लिए गए। अब अखबारों में यहाँ आने भी लग गया है कि पाकिस्तान की मिलिट्री बेस ने, मिलिट्री ने अमेरिका से डॉलर लिए तब जाके अल, अल जवाहिरी को मारा गया है। ठीक है, खैर कोई बात नहीं जी, सब जगह सही चीज़ें चल रही हैं। कुल मिलाकर के अफगानिस्तान पाकिस्तान के बीच सब कुछ सही चल नहीं रहा है। ठीक है, चलें आगे बढ़ते हैं। अब पूछेंगे पाकिस्तान ने क्या कहा। पाकिस्तान कह रहा है कि अरे ऐसे थोड़ी होता है, हमको देखा थोड़ी आपने ऐसा करते हुए, हम तो अमेरिका, हम तो इंडिया के अंदर बम फोड़ के आ जाते हैं, उसके बावजूद भी हम मना कर देते हैं, तुम क्या बात कर रहे हो। हम तो अपना पाकिस्तानी आदमी भेज करके इंडिया की ताज होटल में बम गोला फटवा देते हैं, उसके बाद भी हम मना कर देते हैं कि हमने नहीं किया, और एक तुम हो कि हमारे ऊपर सीधा मुंह खोल के आरोप लगा रहे हो, यार गजब हो यार, है तो ऐसे थोड़ी होता है। In the absence of any evidence as acknowledged by the Afghan minister himself, such congestion allegation are highly regrettable and defy the norms of responsible diplomatic conduct. तो इनसे कोई पूछे कि आप इनसे डिप्लोमेटिक कंडक्ट की बात कर रहे हो, आपने इनको मान्यता तो दी नहीं जनाब, तो इनसे कंडक्ट कहां से अपेक्षा कर रहे हो? ये तो वही तालिबानी है जो पहले हुआ करते थे, है ना। आप कह रहे हो कि नहीं आपने हमारे ऊपर एलिगेशन लगा दिया। एलिगेशन भाई देखो बात ऐसी है, हम पाकिस्तानी पकड़ के, कसाब को पकड़ के उसके मुंह से बुलवा दिए, तब भी आप कहते हो हम नहीं जानते। तो ये तो बेचारे नादान है, इनको तो आपके बारे में अनुभव अभी एक साल पुराना ही है, हमको पचहत्तर साल हो गए आपके साथ रहते हुए। आप मक्खी खा के मना कर दो कि हमने नहीं खाई, ये आप बड़े लोग हो आप, ठीक है। तो उम्मीद है कि आप लोगों को ये बात समझ में आ गई हो। कैटेगरी के अंदर अगर आप तैयारी करते हैं तो Unacademy पर इस समय Unacademy लाइट में आप लोगों को प्रीलिम्स को ध्यान में रखते हुए बहुत ही शानदार प्रकार के, सोचिए पचपन हजार से ज्यादा बच्चे हमारे Unacademy लाइट पर जुड़े हुए हैं। प्रोडक्ट की आप उप, उप, उपयोगिता इससे समझ सकते हैं, ठीक है ना। ये टेस्ट सीरीज है, पेड टेस्ट सीरीज है जिसमें आप कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है बेटा। इसमें आपको बेस्ट एडुकेटर्स के द्वारा तैयार की हुई कंटेंट मिलती है, आप इसको अंदर पार्टिसिपेट कर सकते हैं, ठीक है बेटा। इसके अलावा Unacademy के प्रीलिम्स और सीसेट को आप टारगेट करके पढ़ सकते हैं। Unacademy के कोर्सेज में रेज ए हैंड फीचर है, यदि आप टीचर से डाउट पूछना चाहते हैं तो आप डाउट पूछ सकते हैं। प्लस कोर्सेज में हमारे साथ आपको जो कंटेंट दिया जाता है उसमें प्रॉपर तरीके से पीडीएफ प्राप्त होती है। पीडीएफ के साथ साथ आपको पूरा टेस्ट एनालिसिस होता है, टीचर से बात करने का मौका मिलता है। हमारे आइकॉनिक कोर्सेज के अंदर आप टीचर से डायरेक्ट बात कर सकते हैं, क्लास के दौरान उससे कनेक्ट हो सकते हैं, अपने डाउट पूछ सकते हैं, सारा कंटेंट पीडीएफ के फॉर्मेट में प्राप्त कर सकते हैं। ये हमारे सब्सक्रिप्शन का एक और टाइप है जिसे आप आइकॉनिक के नाम से जानते हैं। एसएससी कैटेगरी के अंदर भी हमारे कोर्सेज हैं। मेरा एक नया वीकेंड बैच शुरू हो रहा है एसएससी के अंदर, यदि आप उसे ज्वाइन करना चाहें तो बहुत ही नॉमिनल कीमत पे आपको वो कोर्स उपलब्ध हो जाएगा, आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you so much. अपना ख्याल रखें, बड़ों का सम्मान करें, छोटों को प्यार दें, अपना व्यक्तित्व इस प्रकार से विकसित करें कि महिलाएं आपके साथ सुरक्षित महसूस करें।